हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। और आज ना, आज का ब्लॉग थोड़ा सा मतलब मैं क्या बताऊँ, वो सारी चीज़ें आपको आगे मेरे ब्लॉग में पता चल जाएँगी। और दो तीन दिन का करके मैं ये ब्लॉग डाल रही हूँ क्योंकि मेरी ब्लॉग डालने की कोई हिम्मत ही नहीं थी, कोई मन ही नहीं था। आ, कुछ ऐसा ही हुआ था हमारे साथ। तो ये देखिए एक क्लिप, ये काफ़ी काफ़ी टाइम तो नहीं, मैं अभी कहीं बाहर गई थी ना जब दो तीन दिन पहले, उस टाइम की। तो ये सुबह सुबह देखिए सूर्योदय हो रहा है, कितना अच्छा लगता है ना। इसी तरह हमारी ज़िंदगी होती है, मतलब धीरे धीरे हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन कब इसका सूर्यास्त हो जाए कुछ पता नहीं होता ज़िंदगी का भी। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने लास्ट वीडियो आपके साथ शेयर किया उससे नेक्स्ट डे वाला दिन है और आज मुझे जाना है अपने मायके और मैं पूरे एक साल के बाद जाऊँगी। मायके तो देखिए कभी भी जाइए सबको खुशी होती है, मायके की तो बात ही कुछ और होती है। क्योंकि मैं पिछली बार अप्रैल में जब छुट्टी आई थी घर पे उसी टाइम गई थी और तब ना दो महीने की हम छुट्टी, एक महीने की छुट्टी आए थे सॉरी, और फिर लॉकडाउन लग गया था ना उसकी वजह से फिर हमारी छुट्टी बढ़ा दी गई थी। तो मैं दो महीने रुकी थी यहाँ पे, लेकिन मायके में जाने का बस मुझे चार या पाँच दिन का ही टाइम मिल पाया था। पर क्या करें, ऐसी ही लाइफ होती है हमारी औरतों की, जब शादी हो जाती है तो सारी चीज़ें, बहुत सारा कुछ है जो चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे जो मैंने लास्ट में आपको दिखाया था ना पेटीकोट काट के रखा था वो आ, उसी को सिल रही हूँ और आज मैं फॉल लगाऊंगी। और अभी ये दोपहर का टाइम हो रहा है, मैंने सारा अपना काम ख़त्म किया है झट से। और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मतलब <laughs> मुझे वैसे मेरे पास और साड़ी है लेकिन हैवी है, मैं सोच रही हूँ कि इसी को पहन के चली जाऊँगी रास्ते में, क्योंकि अभी गर्मी काफ़ी है बच्चों के साथ। और ये देखिए देवू छेड़छाड़ कर रही है मोबाइल के साथ और इसकी थोड़ी सी ना इसकी तबीयत ख़राब है इसीलिए ये सोई हुई है, पता नहीं क्यों इसका पेट दर्द जैसा कर रहा है। तो बस मैंने यहाँ पे अपना पेटीकोट सिल लिया है और मैं अपने कपड़े ना खुद से सिल लेती हूँ। और कल आपने वीडियो में बहुत अच्छे अच्छे कमेंट किए, उसको पढ़कर मुझे ना काफ़ी हिम्मत मिलती है काफ़ी आप लोगों से। और वो भी वीडियो मेरा दो तीन दिन पहले का था, तीन चार दिन से तो मैं तीन कोई वीडियो बना ही नहीं रही हूँ। तो ये देखिए मैं यहाँ पे लगा रही हूँ अभी इसमें फॉल। नीचे तो मैंने आपको उस दिन दिखाया था, मैंने मशीन से इसको नीचे नीचे रख लिया था, लेकिन ऊपर ऊपर सुई से लगा रही हूँ। और अभी दो या ढाई का टाइम हो गया था और हम शाम के टाइम जाएंगे घर, मतलब मैं शाम के टाइम निकलूँगी क्योंकि दोपहर के टाइम में ना बहुत ज़्यादा धूप हो जाती है बच्चों के साथ, फिर मुझे बाइक पे ही जाना है, तो इस वजह से। और सारे काम ख़त्म हो चुके हैं और बच्चे यहाँ पे खेलने लगे हुए हैं ना, जब इनको पता चल जाता है ना कि कहीं जाना है तो ये लोग मतलब फिर तो इतने खुश हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा। और घर से भी फ़ोन आ रहे थे, घर किसी का भी मायका हो देखिए वो लोग भी, किसी की भी बेटी है तो आती है तो कितनी खुशी होती है माँ बाप को। दोपहर को ही उन लोगों का फ़ोन आ गया था बारह बजे ही, आप लोग कब चलोगे, अभी चल दो। तो इस वजह से मैं बोली नहीं अभी बहुत धूप है, हम शाम के टाइम चलेंगे।
तो चलिए फटाफट से यहाँ पे लगा लेती हूँ मैं अपनी फॉल। और ये यहाँ पे कुछ पता नहीं क्या मोबाइल वोबाइल देख रहे थे। और कुछ ना ऐसा हुआ है कि जो मैं आपको बता नहीं सकती, मैं इतना खुश थी अपने घर जाने के लिए। सब लोग खुश होते हैं, मैं क्या खुश थी देखिए बताइए, इतने दिनों के बाद आप अपने परिवार से मिलते हैं, वो भी मैं लड़की की ज़िंदगी कुछ ऐसी होती है, अपने होके भी फिर हम उन्हें अपने नहीं कह पाते हैं। तो चलिए ये देखिए मैंने अपनी आपको दिखाती हूँ साड़ी का पूरा सब कुछ तैयार कर लिया है, ब्लाउज, पेटीकोट, फॉल सब कुछ रेडी हो गया है और बस मैं अभी आपको इसको पहन के दिखाती हूँ और मैं अपना काम खुद से कर लेती हूँ। ठीक है, कुछ बचत हो जाती है और अच्छा भी लगता है। और ये देखिए अभी मैं फ़ाइनल इसको पहन चुकी हूँ साड़ी को।
कुछ नहीं बोल रहे कुछ नहीं बोल रहे।
आप लोग बताइएगा कैसी लग रही है। थोड़ा सा ना इन्होंने मेरा मूड ख़राब कर दिया, ये बोले ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है, मतलब ऐसी नहीं है कि इसको कहीं पहन के चले जाओ।
ना ना वो बोल रहे हम पता नहीं कहीं काम में होगा पता कहाँ है। पूछे थे बोले तिवारी तू कहाँ है नहीं बता नहीं कहीं नहीं
तो इसीलिए मेरा मूड ख़राब था क्योंकि अब तैयार हो गई बार बार चेंज करने में और फिर लेट भी हो रहा था। हाँ शाम के बज गए थे, अभी मुझे लग रहा है साढ़े चार से ऊपर का टाइम हो रहा था, पाँच बजे हम लोग यहाँ से निकले। अब मैं बोली चलिए जाने दो, मैं अपने मायके जा रही हूँ, जैसी भी है ठीक है, कोई नहीं। वैसे साड़ी मेरे पास और भी थी बस, पर मैंने ऐसे ही पहन ही लिया था मैंने, कोई नहीं। तो यहाँ पे हम निकल गए थे और थोड़ी सी देर ना मम्मी का वेट किया था। मम्मी ना तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी मेरी सासू माँ की आज भी, तो वो दिखाने गई थी। मैं सोची वो आ जाएं उसके बाद मैं निकलूँ निकलूँ, लेकिन मैं फिर आखिर में हम लोग फिर पाँच पाँच बज गए थे। बच्चों का साथ है, बाइक से जाना, इसी वजह से हम निकल चुके थे। वो आई नहीं थी, वो बाद में आई थी। तो बस थोड़ा सा मैंने सूट किया था, ज़्यादा कुछ नहीं किया था, क्योंकि क्या होता है ना बच्चे हैं साथ में और ये चीज़ ना रिस्क वाली होती है, मुझे नहीं सही लगता है, तो इस वजह से यहाँ पे हम पहुँच चुके थे मथुरा में। तो बस बच्चे साथ में जाएं और कुछ खाने की ना बोलें तो ऐसा तो हो नहीं सकता, तो चिप्स विप्स दिलाने के लिए बच्चों के लिए रुके थे। और इसके बाद ना मैं फिर आपको पूरा दो दिन के बाद मैंने थोड़ा सा हिम्मत करके वीडियो बनाया है, क्योंकि मेरी बिल्कुल हिम्मत भी नहीं हो रही थी। मैं इतना खुश थी अपने घर जाने के लिए, बहुत ज़्यादा खुश, लेकिन उसके लिए पूरी बात को समझाने के लिए मुझे थोड़ा सा आपको पहले से बताना पड़ेगा। और न मेरी इतनी हिम्मत थी कि मैं सामने से आपसे आके बैठ के बात करूं। मैंने बस थोड़ा सा वीडियो शूट किया, क्योंकि हर खुशी हर दुख में आप मेरे में शामिल होते हो, तो हर चीज़ आपको बताना मेरा फ़र्ज़ बनता है। तो मेरे मायके में पहले से मैं आपको बताती हूँ कि मेरे मायके में जो मेरे पापा हैं वो लोग पांच भाई हैं, और जो मेरे सबसे बड़े ताऊ जी थे ना, उनके सबसे बड़े वाले लड़के, कुछ दिन से तबीयत उनकी ख़राब चल रही थी। तो मैं इसीलिए मायके गई थी कि थोड़ा सा मेरा मतलब मायके घूमना भी हो जाएगा और उनकी तबीयत ख़राब है, उनको देख देख के भी मैं आ जाऊंगी। लेकिन जिस टाइम मैं पहुंची ना, उससे बीस पच्चीस मिनट बाद ही, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, बस मैंने जाके पानी वानी पिया, उसी के बाद उनकी डेथ हो गई मेरे भाई की।
तो ये सोचिए ये कितना बड़ा सदमा है और मतलब एज भी उनकी उतनी भी ज़्यादा नहीं थी। देखिए पचास की एज कोई ज़्यादा नहीं होती है। अभी उनका फिफ्टी बस पूरा हुआ था और ये भगवान पता नहीं क्या क्या कैसे कैसे खेल किसके नसीब में क्या लिख रखा है। तो इसी वजह से वहाँ का पूरा माहौल ख़राब हो गया, सब लोग दुखी हो गए सब कुछ। तो मैं कुछ न तो आपको अपने परिवार से मिला पाई न कुछ, और न मेरी हिम्मत है कि मैं वीडियो बनाऊँ। ये पिक क्लिप बहुत पहले पहले की है, बस मैंने आपके साथ इसी वजह से शेयर कर दी है। और ये चीज़ें ना इंसान जब मानता नहीं है ना किसी की तो कभी ना कभी ज़िंदगी भी धोखा दे देती है। उनको हम लोग मतलब हम क्या जैसे परिवार वाले बहुत समझाते थे, थोड़ा सा था ना वो ड्रिंकिंग करते थे, इसी वजह से उनका मतलब तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई। बहुत सब लोगों ने समझाया इस चीज़ को छोड़ दो छोड़ दो, ये सही नहीं होती है। और देखिए क्या उम्र थी, मेरी ताई जी भी हैं अभी, और ताई जी भी की ज़्यादा मतलब माँ के आगे बेटा चला जाए तो आप समझ ही सकते हैं कि उस माँ का क्या हाल होता होगा। हम लोगों का ना पूरी रात ऐसे ही निकल गई, जगते हुए रोते हुए। रात को ही फिर उनका मतलब आठ बजे के समथिंग वो ख़त्म हुए थे। फिर रात को ही मैं, क्योंकि बारह बजे के बाद ना दाग संस्कार नहीं करते हैं, तो ग्यारह साढ़े ग्यारह तक उनका दाग संस्कार कर दिया था। लेकिन इतना मूड ऑफ अब भी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ क्या नहीं करूँ। मैंने सोचा आप मेरी फैमिली मेरे परिवार की तरह हो तो आप लोग भी समझोगे तो आपके साथ बता देती हूँ। फिर देखती हूँ जब मुझसे मतलब अच्छा मेरा थोड़ा सा मूड होगा तब मैं बनाऊँगी। और मैं आ चुकी थी ना अपने ससुराल, हम लड़कियों की ऐसी ज़िंदगी होती है कि दुख की घड़ी में भी हम अपनों के साथ नहीं रह सकते हैं, कुछ हमारी मजबूरियाँ होती हैं, मुझे आना ही पड़ गया। मैं दो दिन रुक के वहाँ से मतलब एक दिन रुक के दूसरे दिन फिर मायके आ गई थी। तो यही थी अपडेट जो मुझे आपको देनी थी। चलिए मिलूँगी नेक्स्ट एक अच्छे से वीडियो के साथ और अच्छा सा ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग. आप सभी का मुझे सपोर्ट करने के लिए धन्यवाद।